जै मात अदी आज से आप हमारे इस चैनल पर नवरात्री की दिनों में देवी भागवत पुरान की संपुन कथा सुनेंगे मेरे प्रयास रहेगा कि इन ही नौ दिनों में मैं संपुन देवी भागवत पुरान की कथा हैं आपको सुना सकूँ बस आपसे सहयोग यही चाहिए कि आप इन कथाओं को हर दिन समय पर जरू सुनिएगा देवी भागवत पुरान के पाड़ने और सुनिए से भयंकर रोग, अतिवरिष्टी, अनावरिष्टी, भूत, प्रेत, बाधा, कस्ट, योग और दूसरे आधी बहुतिक और आधी द्याविक तथा आधी द्याहिक कस्टों का निवारन हो जाता है श्री सूत जी महराज ने इसके लिए कथा का उलेक करते वे कहा था वसुदेव जीतवारा देवी भागवत पुरान को पुरायन का फल ही था कि प्रसेन जीत को ढूनने गए श्री कृष्ण संकट से मुक्थो कर सकुषल घर वापस लोटाए थे इस पुरान को सुनने से दरित्र धनी, रोगी निरोगी तथा पुत्रही निस्त्री पुत्रवती हो जाती है ब्रहामन, चत्री, वैश्य तथा शुत्र चत्रवर्णों के व्यक्तियों द्वारा समान रूप से पठनी और श्रवन योगी यह पुरान, आयू, विद्या, बल, धन, यश तथा प्रतिस्ठा देने वाला अनुपम ग्रंथ है इसकंद पुरारम करने से पहले सुनिये श्रीमत देवी भावत पुरान का महतम्य नैमिशा रणने तीर्थ में उपस्थित रिशी करणों ने श्री सूत जी महराज से कहा हे सूत जी, आप तो परम बुद्धिमान हैं, आप भगवान व्यास जी के शेश्रे हैं, आप बहुत वर्षो तक जीवित रहें हे भगवन, अब आप हमें मन को प्रसन करने वाली पवित्र कथाएं सुनाने की करपा कीजिए भगवान विश्नु के अव्तार की पावन कथा संपुण पापों का संघार करने वाली और अत्यत अद्वुत है हम भक्ति पूर्वक इस कथा का श्रवन कर चुके हैं भगवान शंकर का दिविचरित्र, भास्म और उद्राक्ष धारन करने की महिमा तथा उसका इतिहास भी आपके मुखारविन से हमने सुना आप हमें वे कथा सुनने की इच्छा है जो परम पवित्र हो और जिसकी प्रभाव से मनुष्य सुगमता पूर्वक मुक्ती और भुक्ती के सम्यक अधिकारी बन जाएं हे महाभाग आपसे बढ़का संदे निवारन करने वाले अन्य किसी को हम नहीं देखते आप हमें मुख्य मुख्य कथाएं कहने की करपा कीजिए जिससे कल्योगी मनिश्यों को भी सिद्धी मिल सके तब शिरी सूत जी महराज कहने लगे हे रिश्यो तुम बड़े ही भागिशाली हो जकत के कल्यान होने की इच्छा से तुमने यह बहुत उत्तम प्रश्ण पूछा है अतहे संपुन शास्त्रों का जो सार रूप है वे प्रसंग विश्यद रूप से मैं तुम्हारी सामने उपस्थित रखता हूँ रिश्यो ने कहा हे महाभग सूत जी आप तो वक्ताओं में श्रेष्ट है वे कैसा पुराण है और उसके सुनने की कौन सी विधी है कितने दिनों में ये कथा संपन होती है इस कथा में किस देवता का पूजन होना चाहिए और कितने मनुष पहले इसे सुन चुके है और उन जो संसकार ही नीच कुल में उत्पन वेद पढ़ने के अनाधिकारी मूर्ख जन और इस्त्रिया है उन्हें धर्म का ज्यान कैसे हो ये चिंता उनके मन में जाग उठी तब स्वय मन में विचार करके उन्होंने उक्त प्राणियों के धर्मग्यानार्थ पुरान संगीता का स तो उसके वक्ता बने और राजा जन्मेजय को श्रोता होने का सुवसर प्राप्थ हुआ पूर्व समय की बात है जन्मेजय के पिता राजा परिक्षित थे उन्हें तक्षक नाग ने डस लिया था उनकी दुर्गती निवारण के लिए जन्मेजय ने देवी भागवत सुना वेद व्यास जी के मुखारविन से नौ दिनों में इसकी श्रवण विधी संपन की वे त्रिलोक जननी भगवती आद्यशक्ती का विधी पूर्वक पूजन करते थे नर्वाह यग्य समाप्त होने पर उसी चण महराज परिक्षित को भगवती का परमधाम प्राप्त हो गया दिवे रूप धारन करके विवहाँ पधार गए पिता को परमधाम प्राप्त हो गया ये देखकर राजा जन्मेजे को अपार हर्श हुआ उन्होंने मुनिवर व्यास जी की भली भाती पूजा की जो मनुष्य भक्ति पूर्वक देवी भागवत की कथा सुनते हैं सिद्धी सदा उनके सन्निकट खेलती रहती है अतहां उन्हें निरंतर इस पुरान का श्रवन करना चाहिए सत्योग त्रेदा और द्वापर में अनेको धर्म थे किन्तु कल्यूग के लिए एक पुरान श्रवन ही धर्म रह गया है इसके सिवा मनुश्यों का उधार करने वाला कोई दूसरा धर्म ही नहीं है कल्यूग के मनुश्य धर्म और आचार से हीन और अलपाईू होंगे उनके कल्यान के लिए भगवान व्यास जी ने पुरान संग्यक इस अमरित रसका निर्मान किया है इस देवी भागवत के श्रवण में मास और दिवस का कोई खास नियम नहीं है मनुश्य सदा ही इस पुरान को श्रवण कर सकते हैं आश्वेन, चैत्र, विशाक और जेस्ट की महिने में तथा चार नवरात्रों में सुनने से अर्थात दो गुप्त और दो प्रकट नवरात्रों में सुनने से यह पुरान विशेज फल देने वाला होता है नवरात्र में इसका नुस्ठान करने पर मनुश्य सभी पुर्णी कर्मों से अधिक फल पा लेते हैं अतहा इसे नवहा यग्य कहा गया है जो कलुशित विचार वाले, पापी, मूर्ख, मित्र द्रोही, वेद की निंदा करने वाले और हिंसा में संगलग नितथनास्तिक हैं उनका भी कल्यूग में इस नवहा यग्य से निस्तार हो जाता है महान तप, वरत, तीर्थ, दान, नियम, हवन और यग्य करने पर मनिश्यों को जो फल दुडलब रहता है वेह भी नवहा यग्य से सुलब हो जाता है इसलिए देवी भागवत सरवोतम पुरान माना जाता है रिश्यों ने श्री सूत जी से पूछा है महा बुद्धिवान सूत जी महा भाग वसुदेव ने कैसे पुतर प्राप्त किया भगवान श्री कृष्ण ने परिब्रहमन करके प्रसेन को कहा खोजा और क्यों खोजा शुरिमत देवी भागवत की यह कथा वसुदेव जी ने किस विधी से सुनी और इसके कौन वक्ता हुए ये बताने की भी करपा कीचे शुरिसूत जी बोले भोजवन्शी राजा सत्राजीत द्वारका में सुख पूर्वक रहा करते थी उनके द्वारा सदा सुरि की आराधना की जाती थी भगवान सुरि ने सत्राजीत की भक्ती से प्रसन होकर उन्हें अपने लोख का दर्शन कराया साथ ही उन्हें एक स्यामन तक नामक मणी भी थी सत्राजीत उस मणी को गले में धारन करके द्वार का आए वह मनी अतिन्द चमकीली थी उसे देखकर पुरवासियों ने समझा कि शायद सूर्य नारायन है अतहे सुधर्मा सभा में बैठे वे भगवान श्री कृष्ण के पास जाकर वे उनसे कहने लगे जगत प्रभो ये सूर्य नारायन आ रहे हैं उनकी बात सुनकर भगवान श्री कृष्ण के मुख पर मुस्कान चा गई वे बोले अरे बाल को ये सूर्य नहीं है ये तो स्यमन तक मनी धारण कर सत्रा जीत आ रहे है और मनी के कारण इनकी जोती फैल रही है और सूर्य देव ने ही इन्हें ये मनी दी है फिर सत्रा जीत ने ब्रहामनों को बुलाकर उनसे स्वस्ती वाचन कराया मनी की पूजा की और उस मनी को अपने भवन में इस्थापित कर दिया प्रति दिन आठ भास्वन देने वाली भह मनी जहां रहती थी वहां महमारी, दुर्बेक्ष और अन्य उत्पात संबन्दी भाई कभी ठहर नहीं सकते थे सत्रा जीत के एक भाई थे उनका नाम था प्रसेन एक बार वे उस मनी को गले में धारन कर घोडे पर सवार हुए और शिकार करने के लिए वन को चल दिये उन्हें सिह ने देखा और घोडे सहीत मार कर भे मनी ले ली रिक्ष राज जामवन बड़ा बल्ली था उसने देखा सिह मनी लिये हुए हैं तो उसने बिल के द्वार पर ही सिह को मार कर उससे भे मनी छीन ली और उसे अपने पुत्र को खेलने के लिए दे दिया बालक भी उस चमकिली मणी को लेकर खेलने लगा कुछ समय के बाद जब प्रसेन वापस नहीं लोटे तब सत्राजीत को महान दुख हुआ कहने लगे पता नहीं किसे मणी पाने की इच्छा हो गई जिसके हाथों प्रसेन काल का ग्रास बन गया फिर तो जन समाज के मुख से द्वारका में इस प्रकार किर्दनती फैल गई कि हो ना हो श्री कृष्ण नहीं प्रसेन को मार डाला है क्योंकि मणी में उनकी आसकती हो गई थी ये बात भगवान श्री कृष्ण के कानों में भी पड़ी तब अपने उपर लगे वे इस कलंक को दूर करने के लिए उन्होंने कुछ पुर्वासियों को साथ लेकर यात्रा आरब कर दी वे भयानक वन में जा पहुँचे सेह द्वारा मारे गए प्रसेन को उन्होंने बहा देखा रक्त से चिन्नित मार्ग को पकड़ कर सेह को खोजते वे वे आगे बढ़े एक बिल के द्वार पर मरा हुआ एक सेह दिखाई दिया तब कृपा परवश होकर वे पुर्वासियों से कहने लगे तुम लोग मेरे लोटने तक यही रहना मणी लेने वाले का पता लगाने के लिए मैं इस बिल के अंदर जा रहा हूँ बहुत अच्छा कहकर पुर्वासि वही बिल के बाहरी ठहर गए भगवान श्री कृष्ण बिल के भीतर वहां गए जहां जामवान का स्थान था देखा रिश राज का बालक मणी हाथ में लिये हुए था उन्होंने मणी छीनने का प्रयास किया इतने में ही धाय ने भेहंकर शब्दों में गर्जना आरम कर दिया धाय की चिलाहट सुनकर वहां तुरंत ही जामवाना पहुँचा उसका भगवान श्री कृष्ण के साथ युद्धारम हो गया रात दिन लगातार लडाई होती रही दोनों में 27 दिनों तक घोर संग्राम चलता रहा उधर द्वार का वासी भगवान श्री कृष्ण की प्रतिक्षा में बिलके द्वार पर ही रुके वे थे बारह दिनों तक तो उन्होंने प्रतिक्षा की फिर डर कर वे अपने अपने घर को लोट गए पहुँचने पर आरंब से अंततक सारा समचार कह सुनाया सुनकर सबको बड़ा दुख हुआ अब वे 17 जीत की निंदा करने लगे अपने पुत्र की यह कस्ट कहानी महभाग वसुदेव के कानों में भी पड़ी परिवार सहित वे शोक सागर में डूबने उत्राने लगे अब मेरा कल्यार कैसे होगा इस प्रकार की अनेको चिंताएं उनके मन में उठने लगी इतने में ही देवर्शी नारत ब्रह्मलोक से वहाँ पधारे वसुदेव जी उठकर खड़े हो गए मुनी को प्रणाम किया उनकी यतोचित पूजा की नारत जी ने बुद्धिमान वसुदेव जी से कुशल समचार पूछा फिर कहा नारयन नारयन वसुदेव जी आप इतने चिंतित क्यों हैं इसका कारण बतलाईए वसुदेव जी कहने लगे मेरा प्रेपुत्र शुरी कृष्ण प्रसेन को खोजने के लिए पुरवासियों के साथ वन में गया हुआ था मरे वे प्रसेन पर उसकी द्रिश्टी पड़ी बिल के द्वार पर देखा कि प्रसेन को मारने वाला सेह भी मरा पड़ा है तब पुरवासियों को द्वार पर ही ठहरा कर वे स्वय मंदर खुस गया मुने बहुत दिन बीट गए अब तक मेरा वह प्राण प्रे पुत्र वापस नहीं लोटा इसी से मैं चिंतित हूँ कोई ऐसा उपाय बताने की करपा किज्ये जिससे मेरा पुत्र शिगरी वापस आ जाए तब नाराज जी बोले हे ये दुसरेश्ट तुम पुत्र प्राप्ति के लिए अंबिका देवी की आराधना करो उनकी आराधना से ही तुम्हारा शिगर कल्यान होगा वसुदेव जी ने पूछा हे देवर्शी वे अंबिका देवी कौन है उनकी क्या महिमा है और कैसे उनका पूजन होता है भगवन इस सब बताने की किरपा कीजे नारज जी बोले है महाभाग वसुदेव अंबिका देवी के संपुन महातमी को विशेद रूप से कौन कह सकता है मैं संशेव से कुछ कहता हूँ सुनो भगवती अंबिका नित्य सरूपिणी है सत्चित और आनंद में उनका श्री विग्र है वे सर्वोपरी हैं वे चराचर जगत उनसे ओध प्रोथ है उन्ही की आराधना के प्रभाव से ब्रहमा जी इस चराचर जगत की रचना करते है मधू और कैटब से भहवीद होने पर पिता महने देवी की स्तुति की और वे उस भहे से मुक्त हुए उन्ही की कृपा से भगवान विष्णू इस जगत का संग्रक्षन करते हैं भगवान रुद्र पर उनकी कृपा दृष्टी पड़ी तबी संसार के संगहार में सफल हो सके वे ही संसार बंधन में हेतु है मुक्त कर देना भी उनका कार्य है विदेवी पर्मा विद्या स्वरूपिनी है संपौन शक्ती शालियों पर भी उनका ही शासन रहता है तुम नवरात्र विधी से उन भगवती जगदंबिका का पूजन करके नौ दिनों में श्रीमत देवी भगवत पुरान सुनो उस पुरान के श्रवन करने से शिकरी तुमारा पुत्र लोट आएगा इस पुरान के पढ़ने और सुनने वाले से भगती मुक्ती दूर नहीं रह सकती इस प्रकार मुनिवर्द नारत जी के कहने पर वसुदेव जी ने उनके चरणों में मस्तक जुकाया और अपार प्रसनता प्रकट करते वे कहने लगे भगवन आपके कहने पर भगवती जगदंबिका के करपा प्रसाद से सिद्ध होने वाला अपना पूरो प्रसंग मुझे याद आ गया उसे मैं कहता हूँ सुनिए पहले की बात है आकाश वानी से ये जानकर कि देवी के आठवे गर्ब से कंस का निधन होगा पापी कंस ने भए के कारण मुझे सभा में ही गेर लिया अपनी पतनी देवकी के साथ मुझे कारागार में जाना पड़ा जैसे ही हमारी संतान होती दुरात्मा कंस उन्हें मार डालता था कंस के हाथों मेरे छह संतानों की मृत्ती हो जाने पर देवकी के अंतहकरण में शोक का सागर उमर पड़ा अब मैं कल्यानी रात दिन चिंता करने लगी तब मैंने मुनिवर गर्ग जी को बुला कर उनकी चरणों में मस्तक जुकाया पूजा की अनुने विने किया और पुत्र की इच्छा प्रकट करते वे देवकी की कस्ठ कता उने कह सुनाई मैंने कहा भगवन आप तो करुणा की सागर है यादवों ने आपसे दिख्षा पाई है मुने आप दिर्ग जीवी पुत्र प्राप्त होने का साधन बतलाने की करपा करें तब दयानिधी गर्ग जी प्रसन होकर मुझसे कहने लगे हे महाभाग वसुदेव दिर्ग जीवी पुत्र प्राप्त होने का उपाई बताता हूँ सुनो भगवती दुर्गा भगतों का दुख दूर करने वाली और कल्यान स्वरूपिणी है तुम उन्ही के आराध ना करो उनकी करपा से तुम्हारा तुरंत कल्यान हो जाएगा क्योंकि उनकी उपासना से अखिल जनों के समस्त मनोरत भी पूर्ण हो जाते हैं भगवती दुर्गा में भगती रखने वाले मनिश्यों को जगत में कुछ भी वस्तु दुर्लब नहीं है मुनी के ऐसा कहने पर हम पती पतनी दोनों के हरदय में अपार हर्ष छा गया मैंने अत्यत भगती पूर्वक उनको प्रणाम किया और हाथ चोड़ कर कहा भगवन आप तो परम दयालू हैं अगर आपकी मुझ पर कृपा हो तो मथुरापुरी में रहकर ही आप मेरे लिए भगवती जगदंभीका की आराधना आरंब कर दीचे महामते मैं कंस के हाँ बंदी बना हुआ हूँ इस समय मुझ से कुछ भी होने की संभावना नहीं दिखती इसलिए आप ही इस दुख रूपी दोस्तर सागर से उद्धार करने की किरपा कीचे उस प्रकार मेरे कहने पर मुनिवर गर्ग प्रसन्ण होकर बोले वसुदेव तुम मेरे अति प्रे Anim पात्र हो इसलिए तुमहारे कल्यान के में अवशी यह प्रियास करूँगा फिर तो मेरे प्रेम पूर्वक प्रार्थना करने पर मुनिवर गर्ग जी भगवती जगदंबिका की आराधना करने के लिए कुछ ब्रहमणों को साथ लेकर विंदे परवत पर चले गए वहां पहुँचकर वे भगतों के मनुरत पूर्ण करने वाली जगन माता के जब और पाठ में संगलगन होकर उनकी आराधना करने लगे अनुस्ठान समाप्त होने पर आकाश वाड़ी हुई कि मुने मैं प्रसन हूँ तुम्हारा कार्य अवस्य शित होगा प्रत्वी का भार दूर करने के लिए मैंने श्री विश्णू को आधेश दिया है कि वे वसुदेव के यहां देवकी के गर्ब से अपना अंशावतार ग्रहन करेंगे उनके प्रकट होते ही वसुदेव जी कन्स के डर से उन्हें लेकर गौकल में नैंद जी के घर पहुचा देंगे साथ ही ये शोदा जी की कन्या को ले जाकर अपने यहां आएवे कन्स को दे देंगे और फिर कंस उस कन्या को जमीन पर दे मालेगा इतने में ही वह कन्या कंस के हाथ से छूट जाएगी उसका अत्यत मनोहर रूप हो जाएगा मेरा ही अंशुरूप विग्रह धारन करके वह विंधि गिरी पर जाकर जगत के कल्यान में संगलगन हो जाएगी इस प्रकार पत्नी दोनों को ही बड़ी प्रसनता हुई मेरे हिर्दे में तो आनंद का समदर उमर पड़ा तभी से भगवती जगदंबीका का उत्तम महातर में मैं जानता था देवर्शे आज भी आपके मुखारविन से वही महातर में मैं सुन रहा हूँ अत्ह हे प्रभू आप ही शत्र में उन्होंने कथा आरंब कर दी कथा की निर्वेग्न समाप्ती के लिए अनेको ब्रहमन नर्वान जब करने लगे कुछ ब्रहमनोंने मारकंडे पुरानोक्त दुर्गा सप्षती का पाठ आरंब कर दिया नारत जी ने प्रथम इसकंद से कथा आरंब की वसुदेव भक्ति पूर्वक सुनते रहे नवे दिन कथा प्रसंग समाप्त हुआ महाभाग वसुदेव जी ने प्रसंद होकर पुस्तक और कथा वाचक की यतोचित पूजा की उस समय भगवान श्री कृष्ण का जामवान के साथ बिल में युथ चल रहा था फिर भगवान श्री कृष् अपराद शमा कराने लगा उसने कहा भगवन मैं आपको जान गया आप ही रागिवेंद्र भगवान श्री राम है आपके क्रोच से समुद्र शुप्त हो उठा था लंका चौपठ हो गई थी और सा परिवार रावन काल का ग्रास बन गया भगवन वही आप अब श्री कृष श्री कृष्ण ने कहा है रिक्षराज हम इस मणी को लेने के लिए ही यहां बिल में आये हैं फिर तो रिक्षराज चामवान ने प्रीति पूर्वग भगवान श्री कृष्ण की पूजा की अपनी कन्या जामवंती का उनके साथ विवाह करा दिया और मणी भी सौब दी वसुदेव जी ने ब्रहमन को भोजन करा कर उन्हें दक्षना से प्रसन किया ब्रहमन अशिर्वात दे ही रहे थे कि उसी समय भगवान श्री कृष्ण मनी धारन कीवे पतनी के साथ वहां आपहुँचे पतनी सही श्री कृष्ण चंद्र को वहां पधारे देखकर वसुदे वसुदेव जी की आग्या लेकर ब्रहम लोग को चल दिये भगवान श्री हरी का जो यह चरित्र है उसके प्रभाव से अपयश शांत हो जाता है शुद्ध चित्त होकर निर्मल भक्ती के साथ जो इसे पढ़ता है अत्वा सुनता है वह पूर्ण सुखी हो जाता है जगत मे उसकी कोई भी इच्छा अधूरी नहीं रह जाती और अंत में वह भव बंधन से मुक्त हो जाता है शुरी सूत जी कहते हैं हे मुनिवरों अब दूसरा इतिहास भी सुनो जिसमें इस देवी भागवत का महातमी कहा गया है एक समय की बात है मुनिवर अगस्त जी जिनकी पत उन्हें सुनाई वेकाशी मनीकर्णिका गंगा आधी तीर्थों का महातम में विश्यद रूप से वण्णन कर गए इन कथाओं को सुनकर मुनिवर अगस्त जी को बड़ी प्रसनिता हुई जगत के कल्यान के लिए परम तेजस्वी कार्थी के जी से उन्होंने फिर पूछा अगस्त जी बोले तारकसुर का संघार करने वाले हे भगवन आप सर्वशक्ती संपन है अब देवी भागवत का महातम में और उसके सुनने की विधी भी बताने की करपा कीजिए जिसमें तरिलोग जननी नितिसरूपा भगवती दुर्गा के चरित्रों का गुडगान किया जो नितिसरूपा है सत्चित आनन्द मै जिनका श्रिविग्रह है तथा भुक्ति मुक्ति देना जिनका सुभाव ही है वे भगवती जगदंबिका देवी भागवत में स्वैम विराजमान रहती है इसलिए हैं उन्हें इसे देवी की वांगमई मूर्ती कहते हैं इसके पढ विवस्वान मनु की पत्नी का नाम श्रद्धा था श्रद्धा ने होता से प्रार्थना की कि है ब्रहामन आप ऐसा उपाय कीचे कि मेरे गर्भु से कन्या उत्पन हो तैब होता आर्था ब्रहामन देपता ने कहा मन ही मन कन्या उत्पन हो ऐसा संकल्प करके विखबन करने लग राजा विवस्वान उस कन्या को देखकर उदास हो गए तब उन्हाने गुरुदेव से पूछा कि यहां आपका संकल्प उल्टा फल देने वाला कैसे हो गया राजा की बात सुनकर मुनी वर वस्षिष्ट ध्यानस्त हो गए पेरु ने मालुम हुआ कि होता इस व्यतिक्रम के कारण है तब इला को पुरुष बनाने के लिए मुनी ने भगवान श्री हरी की शरन ली मुनी के तप और भगवान के अनुग्रह से वह इला सबके देखते ही देखते पुरुष रूप में परिनत हो गई उस समय गुरुदेव ने संसकार करके इला का नाम सुद्यूम्न रखा वे मनुपुत्र सुद्यूम्न ऐसे प्रकांड विद्वान वे मानो विद्या के है अथास सागर हो कुछ समय के बाद जब सुद्यूम्न युवा हुए तब वे घोडे पर चड़कर शिकार खेलने के लिए जंगल में चले गए किसी समय की बात है देवाधी देव भगवान शंकर अपनी प्राण प्रिया पार्वती जी के साथ प्रसनिता पूर्वक विविहार कर रहे थे उसी समय उनके दर्शनों की अभिलाशा से मुनिगण वहां पधारे मुनियों को देखकर पार्वती जी लज्जित हो गई श्राप दे दिया कि आज से जो भी पुरुष इस वन में प्रवेश करेगा उसकी आकरती इस्त्री बन जाएगी उसी समय से पुरुष उस इस्थान पर नहीं जाते सुद्यबन वहां पर अंजाने में सहसा ही चले गया और जाते ही उनकी आकरती अर्थात उनका शरीर इस्त्री का हो गया उनके साथ के सभी लोग भी इस्त्री बन गए जो गोड़ा था वह भी घोड़ी के रूप में बतल गया ये देखकर उस सुंदरी इस्त्री को बड़ा शरीवा अब वह बन में इधर उधर गूमने लगी एक समय की बात है वह इस्त्री बुध के आश्रम के सन्निकट पहुँच गई उसे देखकर बुध के मन में विकारूत पन हो गया उसे पाने की इच्छा जाग उठी और वह भी सोमनंदन बुध को पती बनाने की इच्छा प्रकट करने लगी तब वह इस्त्री बुध के साथ हास विलास करती हुई उन्हें के आश्रम में रहने लगी कुछ समय बीतने पर बुध ने उस इस्त्री के गर्ब से पुरुर्वा गूत्पन किया बुध के आश्रम में र उन्हें प्रणाम करके अपना सारा समचार के सुनाया और पुना पुरुष होने की इच्छा प्रकट करती भी उनकी शर्णापन हो गई। सारी बाते विदित होने पर वसिस्थ जी कलाश परवत पर गए। उन्होंने भगवान शंकर की भली भाती पूजा की और उत्तम भक्त के साथ वे उनकी आराधना में लग गए। वसिस्थ जी ने कहा है भगवन आप कल्यान सरूप मंगल करता और जटाधारण करने वाले हैं। पारवती जी आपकी अर्धांगनी है। चंद्रमा आपके ललाट की शोभा बढ़ाती रहते हैं। आपके प्रती मेरा बारंबार नमस्कार है। सुख प्रदान करने वाले केलास वासी भगवान शंकर आपको नमस्कार है। आप भगतों को बुक्ति और मुक्ति देने वाले भगवान नीलकंठ है। जो कल्यान मैं विग्रहे हैं, शर्णा गतों का भाई दूर करना ही जिनका सभाब बन गया है। और रुद्ररूप धारन किया करते हैं, जो वर देने में सदा तत्पर रहते हैं, उन देवाधी देवत्रिपुरान तक भगवाण शंकर को नमस्कार हैं। यग्य करने वालों को यग्य फल प्रदान करने वाले यग्य सरुप भगवान शंकर को बारंबार नमस्कार है सूरी चंद्रमा और अगनी को ही अपने तीनों नेत्रों में स्थापित करने वाले गंगाधर भगवान शंकर आपको नमस्कार है इस प्रकार वसिस्ट जी के इस्तोती करने पर भगवान शंकर प्रकट हो गए वे नंदी पर सवार थे जगत जनी पारवती जी साथ में ही विराजमान थी शंकर जी का दिवे विग्रह करोडो सूर्यों के समान जगमगा रहा था रजदगरी के सद्रिश उनकी स्वच कांती थी तीन नेत्र थे ललाट पर चंद्रमा सुशो भित्था और वे अत्तित प्रसन होकर शरण में आये वे मुनिवर वसिस्ट जी से कहने लगे वे प्रवर तुम्हारे मन में जो इच्छा हो बर मागलो भगवान के ऐसा कहने पर वसिस्ट जी ने उनके चरणों में शीष उखाया और इलागे पुरुष हो जाने की प्रार्त न की तब प्रसन होकर भगवान शंकर ने मुनिवर से कहा ये एक महिने पुरुष रहेगा और एक महिने इस्त्री इस प्रकार भगवान शंकर से वर प्राप्त करने पर वसिस्ट जी ने जगत जन्नी भगवती पारवती को प्रणाम किया विदेवी वर देने में सदा उत्सुक रहती है करोणो चंद्रमा के समान उनकी सुन्दर कांती है उनका मुख मंडल मुस्कान से भरा रहता है इला सदा के लिए पुरुष बन जाए इस कामना से मुनी भक्ती पुर्वक देवी पारवती की पूजा करके उनकी इस्तुती करने लगे इस प्रकार कि भक्तों पर करपा करने वाली है देवेश्वरी आपकी जय हो अखिल देवताओं से सुपूजित होने वाली हे देवी आपकी सदा ही जय हो अनन्त गुणों की आश्रे भूता देवी आपकी जय हो शर्णा गतों पर अनुग्रह करने वाली देवेश्वरी आपको बारम बार नमस्कार है दुख दूर करने वाली और दुस्ट दैत्यों की संघार्णी हे भगवती दुर्गे आपकी जय हो भक्ती से प्रसन होकर दर्शन देने वाली जगदंबिके आपको प्रणाम है हे महमाये आपके चरन कमल संसार रूपी समुद्र को पार करने के लिए नौका है धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष प्रदान करने वाली देविश्वरी आप प्रसन हो जाएए देवी कौन है जो आपके इस्तुती कर सके मैं तो बस केवल आपको प्रणाम कर रहा हूँ भगवती दुर्गास आक्षात नारायनी है वसिस्ट जी के भक्ती पूर्वक इस प्रकार इस्तुती करने पर वे तुरंत ही प्रसन हो गई फिर शरणागतों का दुखदूर करने वाली उन महादेवी ने मुनी से कहा तुम सुद्युम्न के घर जाकर भक्ती भाव से मेरी आराधना करो तुम प्रसनता पूर्वक नौ दिनों में सुद्युम्न को श्रीमत देवी भागवत सुनाओ वह पुरान मुझे बहुत प्रेह है उसके सुनते ही वह उसी च्छण पुरुष हो जाएगा इस प्रकार कहकर भगवान शंकर और देवी पारवती अंतरध्यान हो गए अब मुनीवर वस्रिस्ट जी उस दिशा को प्रणाम करके अपने आश्रम में चले आए उन्होंने सुद्युम्न को बुलाया और देवी की आराधना करने की सारी बात कह सुनाई आश्रम मास के शुकल पक्ष में नवरात्र विधी का पालन करते वे मुनी ने भगवती जगदंबिका की पूजा की और राजा सुद्युम्न को श्रीमत देवी भागवत पुरान सुनाना आरंब कर दिया राजा भी वे अमरित मई कथा भक्ती भाव से सुनने में संगलगन हो गए कथा समाप्त होने पर उन्होंने गुरुदेव को प्रणाम करके उनकी पूजा की और फिर वे इस प्रकार सिदा के लिए ही पुरुश हो गए तब मुनीवर वसिस्ट ने सुद्यम्न को राज पर अभिशिक्त किया अभिशेक करने के साथ ही सुद्यम्न प्रजा जन को प्रसन करतेवे भूमंडल पर राज जी करने लगे उन्होंने तरहा तरह की यग्य जिनमें प्रचुर दक्षिना दी जाती है उन सब से देवी की पूजा की फिर पुत्रों को राज शौप कर स्वयम भगवती के परम धाम को चले गए विप्रो मैंने विशद रूप से यह इतिहास कह सुनाया जो मनुष्य परम अमरित रूप इस प्रसंग को पढ़ता है प्रेम से सुनता अथवा दूसरों को सुनाता है संसार में देवी भगवती की कृपास से उसके सभी मनुरत पूर्ण हो जाते हैं और अंत में वे भगवती के परम धाम को चला जाता है जय माता थी आज का ध्याय पूर्ण हुआ इसके आगे की कथाब अगले ध्याय में जरू सुनिएगा वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करके हो सके तो कमेंट बॉक्स में भी बताईएगा